Hello friends, how are you? I hope कि आप सभी ठीक रहेंगे। दोस्तों आज एक हम प्रोडक्ट के लिए social media ad promo post design करना सीखेंगे, जैसे कि आप सभी को स्क्रीन पे दिख रहा है। ऐसा ही कुछ क्रिएटिव और सिंपल डिज़ाइन करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो प्लीज़ बने रहिए इस वीडियो में स्टार्ट टू एंड तक। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। हम आ गए Photoshop सीसी में। मैं जाऊँ फाइल में और यहाँ से एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ और यहाँ मैं साइज़ रखता हूँ one zero eight zero eight height से में seventy duration colour mode R G B और यहाँ पे फाइल नेम लेता हूँ मैं और यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये हमारा डिज़ाइन साइज़ आ गया। अब मैंने एक जेपीजी इमेज लिया हुआ है, इसका लिंक आप सबको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसे हमें पीएनजी करना है, तो पीएनजी करने के लिए मैं यहाँ से मैजिक टूल भी यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे क्लिक करूँगा तो चारों तरफ सिलेक्शन ऑन हो जाएगा। ये हो गया पहला मेथड। और सेकंड है ये यहाँ से सिलेक्ट में जाऊँगा और यहाँ से सब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा तो इसके चारों तरफ सिलेक्शन ऑन कर देगा। तो ये हमारा सिलेक्शन ऑन हो गया। अब मैं यहाँ पे सॉरी यहाँ पे इसने सिलेक्शन को कैच कर लिया, तो मैं इसे हटाने के लिए मैं यहाँ पे जाऊँगा मैं और यहाँ पे क्विक सिलेक्शन को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं ड्रैग कर लूँगा और चेक कर लूँगा। अब प्रॉपर है। अब यहाँ पे मैं मास्किंग ऑन करूँगा तो पीछे का बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे सॉलिड कलर लेके यहाँ पे चेक कर लूँगा कि हमारा पीएनजी प्रॉपर हुआ है कि नहीं। इसे ड्रैग करके यहाँ पे ले लूँगा। तो यहाँ पे ये देखिए ये वाइट वाइट लाइन आ रहा है। तो यहाँ पे मैं मास्किंग पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं फ़िल्टर में जाके यहाँ से जाऊँगा अदर में, अदर में जाके यहाँ से मिनिमम में जाऊँगा और यहाँ पे मैं रखूँगा रेडियस वन। तो यहाँ पे ये देखिए इसने वाइट लाइन निकाल दिया। ओके करूँगा, कंट्रोल जीरो करके मैं डिज़ाइन पाऊँगा। अब ये प्रॉपर पीएनजी लग रहा है। तो मैं इसे राइट क्लिक करूँगा इस पर और यहाँ से इसे कन्वर्ट कर लूँगा स्मार्ट ऑब्जेक्ट में। यहाँ से मूव टूल सेलेक्ट करूँगा और इसे इस तरह मैं ड्रैग करके यहाँ पे ला के रख लूँगा। अब मुझे इसे डिवाइड करना है, तो इसे डिवाइड करने के लिए पहले स्मार्ट ऑब्जेक्ट को मैं रेस्टराइज कर लेता हूँ यहाँ पर। तो रेस्टराइज हो गया। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे मैं ये पैच टूल को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से इस तरह मैं एक सिलेक्शन ड्रॉ कर लूँगा इस तरह में, तो ये ऑटोमेटिक सिलेक्शन ऑन हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी करूँगा तो ये कॉपी पेस्ट हो जाएगा। तो ये दोनों अलग अलग हो गए। अब मैं यहाँ पे इसे ऑफ कर लूँगा। अब मैं यहाँ पे बैकग्राउंड पे कोई ब्लैक कलर ले लूँ, ये प्रोडक्ट से रिलेटेड मैं यहाँ से इस तरह में कलर ले लूँगा। इसका कलर कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। अब मैं इसे लॉक कर लूँगा और इसी को पे एक न्यू लेयर लूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे रेक्टेंगल सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लूँगा। रेक्टेंगल ड्रॉ करके मैं यहाँ पे कलर में जाऊँगा और यहाँ से मैं कलर कोई ब्लैक कलर पिक कर लूँगा और यहाँ पे इसका पहले बॉर्डर कर लूँगा ऑफ, ये बाय डिफ़ॉल्ट आ गया है। मैं थोड़ा और डार्क कर लेता हूँ। यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा, थोड़ा सा और डार्क ले लेता हूँ मैं इस तरह।
ओके करूँगा। अब मैं इसे थोड़ा सा ऊपर करके इसी को एक न्यू लेयर लूँगा। अब मैं जाऊँगा ब्रश में, ब्रश में जाके यहाँ पे कलर बॉक्स पे क्लिक करके इसी से रिलेटेड मैं थोड़ा ग्रे टाइप कलर ले लूँगा, तो इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे शिफ्ट पकड़ूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं ड्रैग करूँगा। इस तरह ब्रश काफ़ी बड़ा हो गया, इसे थोड़ा छोटा कर लगा क्लोज ब्रैकेट में। अब मैं इसे इस तरह मैं ड्रैग करूँगा। अब मैं यहाँ पे अल्ट होल्ड करके रखूँगा तो यहाँ पे एक एरो आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इसके अंदर एक क्लिप हो जाएगा इस तरह। अब मैं कंट्रोल टी करके मैं इसे इस तरह मैं मैनेज कर लूँगा, लेफ्ट राइट से इस तरह मैं इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसका फील कम कर लूँगा, तो यहाँ पे मैं रखता हूँ एटी परसेंट इस तरह और इंटर करूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। अब मैं इसे कभी फिर से एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे जाऊँगा, मैं इलिप्स टूल को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह एक सर्कल ड्रॉ कर लूँगा और यहाँ पे इसका कलर ब्लैक रख लूँगा, मैं इसे क्लोज़ कर लूँगा। अब मैं इसे थोड़ा मैनेज कर लूँगा इस तरह मैं ऊपर की तरफ जाके कंट्रोल टी करके यहाँ से राइट साइड से इसे चेक कर लूँगा कि प्रॉपर है कि नहीं। तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट दिखेगा। अब यहाँ पे मैं इसी के ऊपर फिर से एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे ब्रश में जाके जो कि मैंने ऑलरेडी ग्रे कलर लिया हुआ है इसे ओके करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं क्लिक करूँगा। अल्ट प्रेस करके रखूँगा तो ये एरो यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। इसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये क्लिप हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे मूव टूल सेलेक्ट करूँगा और इसी इलिप्स टूल को एक कंट्रोल जे करके कॉपी कर लूँगा और इसे ड्रैग करके यहाँ पे ऊपर रख लूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में और यहाँ पे मैं इसका बॉर्डर कर लूँगा ऑन, यहाँ पे वाइट रख लूँगा बॉर्डर इसका मैं। आप चाहे तो यहाँ पे भी जा सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज़ आ जाएगी। तो यहाँ पे मैं इसका बॉर्डर थोड़ा बढ़ा लेता हूँ इस तरह मैं यहाँ पे थ्री तक रखता हूँ, मैं इंटर करूँगा और यहाँ पे इसका फिल मैं ऑफ कर लूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। अब मैं जाऊँगा नॉर्मल में और यहाँ से सॉफ्ट लाइट को मैं सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ फिल्टर में जाके यहाँ से ब्रश ब्लर में जाके यहाँ से गॉसियन ब्लर को स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लूँगा और यहाँ पे इसका ब्लरनेस मैं चेक कर लूँगा, थोड़ा थोड़ा सा कम कर लेता हूँ, थोड़ा और कम कर लेता हूँ, वन तक रखता हूँ मैं यहाँ पर और यहाँ पे ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा और यहाँ से ब्रश में जाके कि जो कि मैंने ऑलरेडी सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है और इसे इस तरह मैं मर्ज कर लूँगा इस तरह, तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट दिखेगा। अब ये इफेक्ट मैं सेलेक्ट करूँगा और कंट्रोल टी करके मैं थोड़ा सा मैनेज कर लेता हूँ, काफ़ी मुझे बड़ा लग रहा है और ये इसके क्लिपिंग नहीं लग रहा है तो यहाँ पे इसे क्लिप कर लेता हूँ, जो एक्स्ट्रा बाहर रहेगा वो क्लिप हो जाएगा। तो देखिए क्लिप हो गया। कंट्रोल टी करके मैं इसे इस तरह में थोड़ा मैनेज कर लूँगा इस तरह में, यहाँ से भी।
इंटर करूँगा और यहाँ पे थोड़ा सा इसका ऑपेसिटी कम कर लूँगा मैं, इस तरह इंटर करूँगा। अब मैं सारे को सेलेक्ट करूँगा, कंट्रोल जी करके इसे ग्रुप कर लूँगा, कंट्रोल टी करके मैं इसे नीचे की तरफ इस तरह मैं रख लूँगा, बिल्कुल सेंटर में रखूँगा, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे मैं जाके थोड़ा सा और लाइट कलर ले लूँगा और यहाँ पे ब्रश को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे ओपन ब्रैकेट से ब्रश को बड़ा कर लूँगा मैं और यहाँ पे इस तरह क्लिक करूँगा। यहाँ पे मैं बॉर्डर को अनलॉक करके यहाँ पे थोड़ा और डार्क ले लेता हूँ मैं, यहाँ पे इस तरह ओके करूँगा। अब मैं फिर से इसी को एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे कलर बॉक्स पे जाके थोड़ा और लाइट कलर ले लूँगा मैं और ब्रश को थोड़ा छोटा कर लूँगा क्लोज ब्रैकेट से, तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर सॉरी जो कि मैंने हाइड करके रखा हुआ है प्रोडक्ट को। अब मैं इन दोनों को कंट्रोल टी करूँगा और इस तरह मैं छोटा कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं मैनेज करूँगा। इसे इस तरह मैं यहाँ पे पोजीशन दे दूँगा, थोड़ा सा ऊपर रखूँगा, शिफ्ट अप एरो से इसे मैनेज करूँगा मैं, थोड़ा सा इसे राइट साइड में रखूँगा और इसे थोड़ा सा राइट साइड में ले लूँगा मैं और थोड़ा सा ऊपर ले लेता हूँ इसे मैं इस तरह मैनेज कर लूँगा एरो से। अब इन दोनों का मैं शिफ्ट पकड़ के डुप्लीकेट निकालूंगा, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा तो ये नीचे दोनों कॉपी हो जाएंगे। कंट्रोल टी करूँगा और यहाँ पे इस पॉइंटर को रख लूँगा। अगर ये पॉइंटर आप सभी को विजिबल ना लगे तो यहाँ पे ये अनचेक रहेगा तो इसे चेक कर लीजिएगा। इसे मैं यहाँ पे पोजीशन दे देता हूँ, राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे फ्लिप वर्टिकल कर लूँगा और यहाँ पे थोड़ा सा मैं रोटेट कर लेता हूँ इस तरह और यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा। यहाँ से सॉफ्ट ब्रश को लूँगा जो कि ऑलरेडी मैंने लिया हुआ है, क्लोज ब्रैकेट से छोटा कर लूँगा और इसे इस तरह मैं इरेज कर लूँगा और इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करूँगा। यहाँ पे नीचे कंट्रोल टी करके इसे यहाँ पे मैं इसे भी फ्लिप कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं इसे रोटेट कर लूँगा, मैं इंटर करूँगा। यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा और यहाँ से ब्रश को सिलेक्ट करूँगा जो कि ऑलरेडी सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है मैंने और यहाँ पे इस तरह मैं मर्ज कर लूँगा इस तरह। अब मैं इन दोनों के नीचे एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे कलर बॉक्स पे जाके इसी से ब्लैक कलर पिक करूँगा मैं और ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे ब्रश लूँगा जो कि ऑलरेडी मैंने सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है, तो उसको थोड़ा छोटा करूँगा, डबल क्लिक करके इस तरह मैं एक इफेक्ट क्रिएट कर लूँगा और इसे इस तरह बेंड करके मैं यहाँ पे इसे शेडो के लिए रख लूँगा। यहाँ पे मोटू सेलेक्ट करूँगा और इसी का डुप्लीकेट लिखाऊंगा, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा और यहाँ पे इस तरह सॉरी यहाँ पे इस तरह मैं इसे ड्रैग करके रख लूँगा। इसे थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ मैं और यहाँ पे इस तरह मैं मैनेज कर लूँगा, इंटर करूँगा, कंट्रोल जे करके मैं डिज़ाइन पाऊँगा।
तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके है दोस्तों। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पे बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे नीचे जाके बैकग्राउंड पे और एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे कलर बॉक्स पे जाके जो कि मैंने कलर लिया ब्लैक, इसका कोड यहाँ पे आ जाएगा, ओके करूँगा। अब मैं ब्रश को सिलेक्ट करूँगा, ब्रश को थोड़ा सा बड़ा कर लूँगा मैं और यहाँ पे इस तरह मैं ड्रैग कर लूँगा, इसे इस तरह मैं ड्रैग करके ऊपर रख लूँगा तो ये दिखने लगेगा। अब मैं यहाँ पे फिल्टर में जाऊँगा और यहाँ से ब्लर, गॉसियन ब्लर को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं थोड़ा सा ब्लरनेस बढ़ा लूँगा इसका, इस तरह ब्लर कर लूँगा, ओके करूँगा। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके है दोस्तों। अब मैं यहाँ पे टेक्स्ट लिख लेता हूँ, तो यहाँ पे फटाफट मैं टेक्स्ट मैनेज कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट ले लिया, कंट्रोल टी करके मैं इसे इस तरह मैं मैनेज कर लूँगा, थोड़ा थोड़ा ऊपर रखूँगा मैं, शिफ्ट अप एरो से ऊपर लेके जाऊँगा, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और इसी के ऊपर एक न्यू लेयर लूँगा, कलर बॉक्स में जाऊँगा और यहाँ से थोड़ा सा डार्क में वाइट कलर ले लूँगा, ओके करूँगा, ब्रश लूँगा और ब्रश को थोड़ा सा बड़ा करूँगा ओपन ब्रैकेट से और यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आ जाएगा। अब मैं यहाँ टॉप लेयर पे जाऊँगा और यहाँ पे control shift alt E press करूँगा तो ये डिज़ाइन कंबाइंड हो जाएंगे। अब मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा कैमरा रॉ में और यहाँ से मैं जाऊँगा लाइट में और यहाँ से थोड़ा सा इसका एक्सपोजर बढ़ाऊँगा और कॉन्ट्रास्ट और यहाँ पे शेडो को थोड़ा सा बढ़ाऊँगा मैं और ब्लैक को थोड़ा माइनस कर लूँगा मैं, इसे क्लोज़ कर लूँगा, इफेक्ट में आऊँगा और यहाँ से इसका टेक्सचर थोड़ा बढ़ाऊँगा मैं और क्लियरिटी भी और विग्नेट को थोड़ा सा मैं माइनस करूँगा और गेन को भी रखूँगा मैं फोर तक और यहाँ पे ओके करूँगा। फाइन दोस्तों, ये डिज़ाइन हमारा रेडी हो गया। तो दोस्तों डिज़ाइन आपसे कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।